हेलो नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी को BASIC SIKSHA के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। तो कैसे हो बेचैन आत्माओं, सभी लोग जो है एक बार इसको शेयर कर दो और देखते हैं कौन-कौन जो है बच्चे आज की क्लास में जो है जुड़ चुके हैं बच्चों। तो आज जो है HORTICULTURE का हम लोग जो है नौवां लेक्चर डिस्कस करने जा रहे हैं, ठीक है बच्चों। तो सभी लोग जो है जल्दी से जल्दी जुड़ जाइए ताकि आज की लेक्चर में जो हम लोग दो महत्वपूर्ण फसल, ठीक, एक हम लोग एप्पल और दूसरा आंवला, यानी कि सेब और आपका जो आंवला, ये दो फसलों के बारे में जो है आज हम लोग जो है डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं बच्चों, ठीक है। इसमें एक एक चीज़ बताऊंगा, उनका वनस्पतिक नाम से लेकर उनके वेराइटीज़ और क्या-क्या उनके कुल की स्कूल के हैं, उनका उत्पत्ति स्थान और सारी चीज़ें जो है आपको एक एक चीज़ जो है बताया जाएगा, ठीक है। तो सभी लोग जो है एक बार इसको शेयर कर दीजिए, जल्दी से जल्दी जुड़ जाइए बच्चों। तो चलो चलिए ठीक है, गुड इवनिंग। चलो हाँ, गुड इवनिंग, नमस्कार, हर हर महादेव बच्चों, गुड इवनिंग, प्रणाम, खुश रहिए। चलिए सभी लोग जो है इंडियन गूजबेरी भी कहते हैं, ठीक है। चलिए ठीक है, फटाफट शेयर कर दो बच्चों। गुड इवनिंग, नमस्ते। हाँ, एक हिस्ट्री का क्लासेस जो है बच्चों आप लोगों को टाइम टेबल जो है हम लोग की वीक की रिलीज हो चुकी है। जो बच्चे यहाँ टेलीग्राम से या व्हाट्सएप से या कम्युनिटी पोस्ट से या आप लोग इंस्टाग्राम से भी जो है इसके डिटेल्स जो है देख सकते हैं, ठीक है। डिटेल टाइम टेबल रिलीज हो चुकी है एक वीक की पूरी, वहाँ से आप लोग हिस्ट्री, केमिस्ट्री, एग्रीकल्चर सारे चीज़ों की टाइम टेबल जो है वहाँ से मिल जाएगा बच्चों। तो चलिए आज की क्लास जो है good, good evening, good evening. चलो तो बच्चों आज की क्लास जो है शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो आज का जो इंपॉर्टेंट फसल जिसके बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो है बच्चों एप्पल यानी कि सेब। अब देखो यहाँ पे आप लोगों को डायग्राम भी लगा दिया गया है, ठीक है। अब इसका अगर बोटेनिकल नेम यानी कि इसकी अगर वनस्पतिक नाम की बात करेंगे बच्चा तो मेलस डोमेस्टिका इसका जो है वनस्पतिक नाम होता है। तो यानी कि एप्पल का अगर वनस्पतिक नाम से रिलेटेड क्वेश्चन अगर पूछा जाए तो हाँ, गुड इवनिंग। चलो बच्चों एक बार सभी लोग जो इसको शेयर कर दीजिए ताकि मैक्सिमम से मैक्सिमम बच्चे जो है लाइव क्लासेस के दौरान जुड़ सके, ठीक है बच्चों। तो एक बार शेयर कर दो सभी लोग जिन्होंने अभी तक नहीं किया। इसका फैमिली जो है बच्चों इसको क्या कहते हैं, रोजेसी, यानी कि उसके बाद ओरिजिन यानी कि उत्पत्ति स्थान इसका एशिया माइनर या वेस्टर्न हिमालयाज। तो देखो कुल मिला के ये जो है बच्चों हमारा कैसा फल है, टेम्परेट फल है। कैसा फल है बच्चों, टेम्परेट। टेम्परेट मतलब होता है टेम्परेट फ्रूट, यानी कि इसको मतलब क्या हो गया बच्चों, शीतोष्ण फल, शीतोष्ण फल, ठीक है। तो इसको हम लोग टेम्परेट फ्रूट कहते हैं, यानी कि शीतोष्ण फल कहा जाता है, ठीक। उसके बाद आपको ध्यान क्या देना होगा कि इसे Liberty variety of apple is resistant to all fungal disease, यानी कि जितने कवक प्रतिरोधी रोग होते हैं, यानी जितने भी हमारे कवक प्रतिरोधी किस्म होते हैं उसमें से हमारा कवक प्रतिरोधी एक किस्म है लिबर्टी। देखो इसके वेराइटीज जो होते हैं ना वो काफ़ी थोड़ा सा गोल्डन डिलीशियस, लिबर्टी, इस तरह से आपके वेराइटीज के नेम होते हैं बच्चों, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान देना होगा। हम्म, जय जवान जय किसान जय कृषि विज्ञान, बहुत अच्छा धर्मेंद्र मौर्य, बहुत अच्छा बच्चा।
हाँ, CUET का फॉर्म जो है बच्चों अभी तक जो है नहीं आया है, ठीक है। हम लोग को दिन भर इसी चीज़ का इंतजार था, ठीक, अभी तक जो है आया नहीं है। अभी तक जो वहाँ application will be live soon करके जो अभी तक दिखा रहा है, तो अभी तक आया नहीं है बच्चों, ठीक है। तो जैसे ही आएगा आपको सबसे पहले और सबसे सटीक इन्फॉर्मेशन जो है BASIC SIKSHA पे मिल जाएगा बच्चों, इसके लिए आपको परेशान नहीं होना है। देखो इस तरह के क्वेरीज जो है किसी भी एग्रीकल्चर फिजिक्स से ज़्यादा सब्जेक्ट एग्रीकल्चर लेना सही है। जैसे देखो आपका जो इंटर में है उससे हट के जो है, जैसे मैक्सिमम आपको जो मेन डोमेन है उसको तो आपको पढ़ना ही है, उसके अलावा अगर आप चाह रहे हो ना तो आप जो है एग्रीकल्चर से प्रिपरेशन कर सकते हो। कई एग्जाम्स ऐसे होते हैं जहां आप एग्रीकल्चर से अटेम्प्ट कर पाते हो, तो वहाँ के लिए आपको बेनिफिशियल होगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों, फटाफट शुरू करते हैं। नेक्स्ट है फ्लावर कलर जो होता है बच्चों, यह सफ़ेद से लेके गुलाबी रंग का, यानी कि व्हाइट से पिंक रंग का होता है, टेम्परेट फ्रूट। अब इसको हम लोग और क्या कहते हैं बच्चों, किंग ऑफ टेम्परेट फ्रूट कहा जाता है, यानी कि शीतोष्ण फल का राजा। इसे क्या कहते हो बच्चों, किंग ऑफ टेम्परेट फ्रूट, यानी कि शीतोष्ण फलों का राजा। क्या कहते हैं, शीतोष्ण फल का राजा भी इसे कहा जाता है। इस चीज को भी आपको बेसिकली बच्चों ध्यान देना होगा, ठीक है। चलिए उसके बाद आप कब आ गए DU यूनिवर्सिटी में बीएससी एग्रीकल्चर करने? देखो बच्चों दिल्ली यूनिवर्सिटी में जो है बीएससी एजी नहीं है, ठीक है श्रुति, तो इस चीज़ को ध्यान देना। चलिए ठीक है, हाँ, किंग ऑफ टेम्परेट फ्रूट भी इसे कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद जो है बच्चों आपको एक और चीज़ क्या ध्यान देना होगा बच्चों कि यहाँ पर कि apple is most widely grown temperate fruit in the world, यानी कि सबसे ज़्यादा अगर शीतोष्ण फल में सब, सबसे दुनिया में सबसे व्यापक रूप से उगाया जाने वाला समशीतोष्ण फल हमारा कौन सा है, तो सेब है बच्चों, ठीक है। विश्व में अगर हम बात करें पूरा इंडिया में तो पचपन प्रतिशत क्षेत्रफल और पचहत्तर प्रतिशत जो टोटल उत्पादन होती है टेम्परेट फल की, तो उसमें क्या है सबसे लीडिंग पोजीशन पे हमारा एप्पल है। तो विश्व की बात कर लो या भारत की बात कर लो, जितने भी हम लोग शीतोष्ण फल की बात करते हैं, यानी कि जितने भी हम लोग टेम्परेट फ्रूट की बात करते हैं, उसमें सबसे ज़्यादा जो है देखो अभी जो है ऐप से रिलेटेड जो है चीज़ें आप लोगों को आशुतोष सर ने भी बताया है, ठीक है, आपको शोभित सर भी बताए थे। जैसे अपडेट CUET आ जाएगा तो ऐप से रिलेटेड चीज़ें भी अपडेट हो जाएगी, ठीक है। तो अभी जो उसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। DDU गोरखपुर के लिए प्रिपरेशन कर सकते हो बच्चा, ठीक है। शिक्षा यहाँ से आपको एग्रीकल्चर ही वहाँ तक, वहाँ जो मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा जो वहाँ एजी ही पूछा जा सकता है, जाता है, ठीक। नेक्स्ट है India ranks eleventh in apple production in the world, ठीक। Apple is a typical temperate fruit, यानी कि सामान्य शीतोष्ण फल है। और हिमाचल प्रदेश को बच्चों, ठीक है, इसको ध्यान दीजिएगा, हिमाचल प्रदेश को हम लोग जो है, हिमाचल प्रदेश को हम लोग जो है सेब का कटोरा भी कहते हैं। हिमाचल प्रदेश को एप्पल बाउल ऑफ इंडिया कहा जाता है। भारत का जो है सेब का कटोरा जो है कह लो तो किसको कहते हैं, हिमाचल प्रदेश। क्योंकि देखो आपको पता है कि हिमाचल प्रदेश की जो क्लाइमेट होती है वो हमारा टेम्परेट होता है, यानी कि शीतोष्ण होता है। तो इसलिए सबसे ज़्यादा जो शीतोष्ण फल सेब है वो वहीं पर उगाई जाती है, ठीक है। तो इसलिए उसको हम लोग जो है क्या कहते हैं, शीतोष्ण सेब का कटोरा कहते हैं। सुदर्शन अस्थानी सर एक वीडियो होना चाहिए सर ओनली BSc AGRICULTURE के लिए। देखो बच्चों ऑलरेडी BSc AGRICULTURE के लिए हम लोगों ने लाइव सेशन लिया है, सिलेबस बताया है आप लोगों को CUET का, ठीक है, सारी चीज़ें ऑलरेडी हो चुकी है। आप अगर डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो आपको मिल जाएगा, ठीक है। सर ऐप मैंने डाउनलोड कर लिया, उसमें अपडेट कर दीजिए ना सर, ठीक है। चलो ऑफिशियल नीरज पूछ रहे हैं सर BHU करने के लिए कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना होगा। देखो BHU के लिए आपको जो है CUET के पैटर्न से रिलेटेड डिटेल वीडियोस ऑलरेडी जा चुकी है, और अगर अलग से आपको BHU के लिए पर्टिकुलर अगर पढ़ना होगा बच्चों तो एक BSc AG के लिए आप एग्रीकल्चर, केमिस्ट्री, रीजनिंग और मेंटल बेसिक मैथ जो है इन सब की क्लासेस जो अभी आप कर सकते हैं, ठीक है। हाँ सेल्फ को पोलिनेटेड क्रॉप। चलो आगे बढ़ते हैं, जय हिंद। चलिए ठीक है। उसके बाद बच्चों नेक्स्ट आपको पॉइंट क्या ध्यान देना होगा, almost all varieties have chilling requirement of 1000 hours और बिलो 7 डिग्री टू से लेके 7.27, 7 से लेके 2 डिग्री सेंटीग्रेड, मतलब बहुत ज़्यादा चिल्ड इन्वायरमेंट चाहिए। किस लिए? तो इसको स्टोरेज भी अगर मान लीजिए हम लोग इसको भंडारण भी करते हैं तो आपको यहाँ पे जो है 2 डिग्री से 7 डिग्री टेम्परेचर की आवश्यकता पड़ेगी, उसी रेंज में आपको जो है इसको भंडारण करना होगा। अब इंडिया में अगर हम बात करेंगे तो 11 to 33% of pollinizing trees are recommended for regular cropping, यानी कि भारत में नियमित फसल के लिए 11 से 33% परागण करने वाले पेड़ों का जो है लिया जाता है, ठीक है। इस चीज़ को आपको बेसिकली ध्यान देना, इससे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में नहीं पूछे जाएंगे बच्चों, ठीक है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे देखो ग्रेडिंग, जैसे हम लोग भी अगर आलू खरीदने जाते हो मार्केट में, सिंपल से एक एग्जाम्पल देता हूँ, अगर आप लोग आलू खरीदने जाते हो, हम्म सर एमसीक्यू सेशंस कब करवाइएगा, ठीक है। एमसीक्यू सेशन जैसे आपका फिर कुछ फसल कंप्लीट होंगे तो एमसीक्यू सेशन कराया जाएगा, ठीक है, ठीक है। क्या बात है बच्चा? Sir I M D all in one हमें कहाँ से स्टार्ट करें? देखो बच्चा कहाँ से स्टार्ट करने के लिए आप लोगों को जो है सबसे सिंपल आपको क्या करना है, जो आप एग्रीकल्चर की जो पहली वीडियो है एग्रोनॉमी से हमने शुरू किया था, तो वहीं से आप लेक्चर 1 से स्टार्ट करते जाइए और धीरे धीरे आप सारे चैप्टर्स को पढ़ते रहिए। और कुछ बच्चों का ये डाउट्स रहता है कि जैसे जो लोग नया जुड़ते हैं ना कि सर कैसे हम लोगों को समझ में आएगा कैसे पुराना वीडियोस को कवर कर रहे हैं, तो देखो बच्चों एक अपना टाइम टेबल उचित बनाइए। जैसे आप 2 से 3 घंटा हमारे पुराने रिकॉर्डेड वीडियोस को दे रहे हो, फिर लाइव क्लासेस में करो, तो इस तरह से करोगे ना तो आपका पुराना जो बैकलॉग है वो भी क्लियर होगा और आप रिसेंट क्लासेस के साथ भी अपडेटेड रहेंगे, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा। हम्म चलो ठीक है, ओके, आगे बढ़ते हैं बच्चों। यहाँ पे इसको फिर से बता देता हूँ। जैसे देखो पोलिनाइजिंग मतलब होता है जो परांगण करने वाले जो पेड़ होते हैं उसमें कितना, तो सेल्फ पॉलिनेशन अगर 11 से 33 प्रतिशत पोलिनाइजेशन जहाँ पे पॉलिनेशन होती है वैसे पेड़ को ही ज़्यादातर हम लोग नियमित रूप में खेती करने के लिए लेते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे पॉलिनेशन की जो है इश्यू रहती है। उसके बाद नेक्स्ट आपको क्या ध्यान देना होगा कि जैसे मैं आलू का एग्जाम्पल दे रहा था आप लोगों को, ठीक है, तो आलू में अगर आप देखते हो तो आलू का क्या होता है कि अलग अलग आकार के होते हैं, तो जो बड़ा वाला आलू का आकार अलग रहता है, छोटे वाले आलू, इस तरह से अलग अलग साइज के बेसिस पे उसको जो है ग्रेडिंग किया जाता है। तो हम लोग जैसे महँगा बिकता है फिर उसको प्राइस में भी उसकी कमी होती है उसी ऑर्डर से, ठीक है। तो इसी तरह से यहाँ पर भी जो है बच्चों सेब को भी छः सिक्स ग्रेड्स में जो है इसको वर्गीकृत किया गया है, यानी कि इसको जो है विभाजित किया गया छः अलग अलग ग्रेड्स में, ठीक है। तो there are usually six grades of apple. अब अर्ली फ्रूट ड्रॉप जो होता है, जिसमें जो है पहले पूर्व जो है फलों का जो गिरना होता है बच्चों, ये due to lack of pollination and competition. अब देखो परागण की कमी और आपसी कंपटीशन, जैसे मान लीजिए कंपटीशन मतलब कैसे हुआ, देखिए जैसे यहाँ पे मान लो ये जमीन है, यहाँ पे आपको दस पेड़ लग गए सेब के, ठीक है, अगर दस पेड़ लग गए तो उनके आपस में जो है पोषक तत्वों को लेकर, ठीक है, पोषक तत्वों को लेकर, उसके बाद प्रकाश, लाइट, सनलाइट, सारी चीज़ों को लेकर जो कंपटीशन होगी और उसके कारण से क्या होंगे, उनके उचित विकास नहीं हो पाएँगे। तो इसी के कारण से इसी को हम लोग क्या कंपटीशन कहते हैं, प्रतिस्पर्धा, ठीक। और पॉलिनेशन अगर सही से नहीं हो पाएगा तो क्या फल अच्छे बन पाएँगे, नहीं बन पाएँगे, इसीलिए जो है फ्रूट ड्रॉप होती है, ठीक है। हम्म, प्रणाम प्रणाम, ठीक है। चलो कॉलेज के लिए जो है वीडियोज वगैरह जो आप लोगों को बना देंगे, कहाँ पे ऑलरेडी यूनिवर्सिटीज़ में मैंने बनाया है, सी यू सी टी क्या होता है नहीं होता है, ये सारी चीज़ें, ठीक है, आप लोग देख लीजिएगा एक बार। चलो आगे बढ़ते हैं बच्चों। तब नेक्स्ट जो आपका जून ड्रॉप, जून में जो है आपका फलों का गिरना आपको दे-, देखते हो तो ये किसके कारण से होता है जून ड्रॉप, तो moisture stress and environmental condition, यानी कि नमी के तनाव और पर्यावरणीय परिस्थितियों के कारण से जो है वहां पे फलों का गिरना जून ड्रॉप जो है वहां पे ज्यादातर कॉमन होता है। तो ये इसका रीजन देखो दो तरह से आपका फ्रूट ड्रॉप हो सकता है। एक तो आपका जून के महीने में जब होता है वो मॉइस्चर स्ट्रेस के कारण से, यानी कि नमी के कमी के कारण से, नमी में तनाव और पर्यावरणीय परिस्थितियों के कारण से, यानी कि जो एनवायरमेंटल कंडीशन जैसे रेनफॉल हो गया, ठीक है, उसके बाद पोलिन जब फ्लावरिंग होता है उस समय रेनफॉल हो गया, तो पुष्पन के समय अगर बारिश हो गई तो इस सब के कारण से उसके फ-, पुष्प जो है ऐसे झड़ जाते हैं, तो वहाँ पे सही तरीके से पॉलिनेशन और फ्रूट का डेवलपमेंट नहीं हो पाता। तो ये सब कुछ रीजन है जिनके कारण से <coughs> सॉरी। उसके बाद जो है प्री हार्वेस्ट ड्रॉप, देखो बच्चों प्री हार्वेस्ट ड्रॉप मतलब होता है कि जैसे तोड़ने से पूर्व ही इसके जो फल अगर झड़ रहे हैं तो ये क्यों होता है, तो एब्सिशन लेयर या फिर इथाइलिन की वजह से। देखो अब आप लोगों को कल भी मैंने बताया था बच्चों कि इथाइलिन और एब्सिशन लेयर के बारे में, ठीक है।
नहीं है, ठीक है। अभी यूपी कॉलेज जो अभी आईसीआर से एफिलिएटेड नहीं है, प्रोसेस में चल रही है, ठीक है। उसके बाद जो आप लोगों को ध्यान देना होगा बच्चों, नेक्स्ट आप लोगों को यहाँ पे हम लोग बात कर रहे थे इथाइलिन और एब्सिसिक एसिड के बारे में, ठीक है। अब एक चीज़ जान लो, ए बी ए और जो इथाइलिन की बात करते हो तो इन सभी में आपको कंफ्यूजन कहाँ होता है देख लीजिए पहले। अगर हम लोग बात करें सिंपल किस चीज़ की बात करेंगे अगर हम लोग यहाँ पे कि ए बी एब्सिसिक एसिड का काम क्या होता है मुख्य रूप से, इस चीज़ को बताओ, पहले बता देता हूँ। एब्सिसिक एसिड को हम लोग स्ट्रेस हार्मोन भी कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? स्ट्रेस हार्मोन भी कहते हैं। और कहीं पर भी जब परिपक्वता आती है, यानी कि जब मैच्योरिटी आती है, तो उसके दौरान उसमें क्या होता है, एब्सिसिक एसिड की मात्रा बढ़ जाती है। इसीलिए देखते होगे कोई भी जो पौधा जब ज़्यादा क्या कहते हैं दिन हो जाता है, जब उसकी मैच्योरिटी का समय आता है तो वो पीले पड़ने लगते हैं, पतझड़ होने लगता है, ठीक है। तो इस सब का रीजन है एब्सिसिक एसिड। और इथाइलिन जो होता है बच्चों, ये फ्रूट राइपनिंग यानी कि फलों को पकने के लिए जिम्मेदार होता है। तो अगर इनकी मात्रा अगर बढ़ जाएगी तो ये सब निगेटिव हार्मोन भी तो है, ग्रोथ रिटार्डेंट भी तो है, ये सब हमारे वृद्धि विकास को कम करने वाले भी तो है। तो इसी के कारण से क्या होता है यहाँ पे जो आपका प्री हार्वेस्ट फ्रूट ड्रॉप जो है यहाँ पे देखने को मिलता है। नेक्स्ट यहाँ पे कुछ इसके उच्च उपज वाली किस्म है, ठीक है, अधिक उपज देने वाली किस्म आपका स्कारलेट गोला और रेड फूजी, ठीक है। स्कारलेट गोला और रेड रेड फूजी जो है ये आपके क्या है, तो ऐसे वेराइटीज हैं जिसमें आपको अधिक उपज मिलती है, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान देना होगा, जैसे हाई यील्डिंग वेराइटीज जो होती है, ठीक है। यहाँ तक किसी को कोई डाउट है, कोई शंका, ठीक है। एप्पल इज, देखो एप्पल इज ग्रोथ इनहिबिटर, हाँ ये जो है होता है ये हमारे एबीए और एब्सिसिक एसिड और इथाइलिन जो होते हैं बच्चों, ये हमारे ग्रोथ इनहिबिटर होते हैं, ठीक है। हाँ अभी बताऊंगा बेटा, ठीक है। एप्पल में रेड कलर कहीं भी होता है ना, वो एंथोसाइनिन के कारण से होता है। इसका एडिबल पार्ट थैलेमस होता है। ये सब चीज़ें ऑलरेडी मैंने प्रीवियस लेक्चर में आप लोगों को बता के रखा है, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा। सुसुप्तता बढ़ता है, सही बात है। चलिए, हाँ एप्पल में सेल्फ पॉलिनेशन, देखो एप्पल जो है वो हमारा क्रॉस पॉलिनेटिंग प्लांट है, लेकिन कुछ कल्टीवर्स जो हैं वो हमारे सेल्फ पॉलिनेटेड भी हैं यहाँ पे, ठीक है। तो इसलिए हम लोग का बेसिकली अगर पूछेगा तो क्रॉस पॉलिनेटेड है, लेकिन कुछ वेराइटीज इसके जो है सेल्फ पॉलिनेटेड भी होते हैं। चलिए आगे बढ़ रहे थे, San Rose scale got its entry into India from France in 1906, ठीक है। ये वेराइटी जो है सान जोस स्केल, ठीक है, ये कहाँ पर भारत में लाया गया फ्रांस से 1906 में। ये इंपॉर्टेंट उतना आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं है, लेकिन optimum temperature for pollination and fruit setting, यानी कि परागण और फल लगने के लिए, ठीक है, फल बनने के लिए और परागण के लिए, अंकुरण के लिए, इस सब के लिए कितना तापमान की आवश्यकता होगी बच्चों, तो 21.1 से लेकर छब्बीस पॉइंट सात डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है, छब्बीस पॉइंट सात डिग्री है, इक्कीस पॉइंट एक से छब्बीस पॉइंट सात, यानी कि जो 20 से 27 डिग्री टेम्परेचर की जो रेंज होती है ये आपको यहाँ पे अंकुरण से लेकर फ्रूट सेटिंग के लिए जो है जिम्मेदार होता है। अब एक cider fermented wine is prepared from apple, ठीक है। एक देखो, जैसे नॉर्मली आपको अगर बता दिया जाए कि बिवरेज यानी कि पेय पदार्थों के लिए सबसे ज़्यादा किस चीज़ की प्रयोग करते हैं, तो बच्चों पेय पदार्थों के लिए अगर सबसे ज़्यादा यूज करने की बात आएगी ना, तो वो हम लोग अंगूर को यूज करते हैं, ठीक है। अंगूर में आप लोगों को बताया था मैंने अलग अलग वाइन के जो कलर्स होते हैं उस तरह से अलग अलग वाइन बनाने के लिए। चलिए ठीक है सर, समझ नहीं आ रहा फिजिक्स पढ़ें कि एग्रीकल्चर। देखो बच्चा, ये तो आपको डिसाइड करना है ये सब्जेक्ट कौन आप कौन सी पढ़नी है, क्योंकि दोनों का सिलेबस देखो, अगर डिसाइड नहीं कर पा रहे हो तो दोनों का सिलेबस रखो, ठीक है, कितना आपको आता है और कितना आपको कंफ्यूजन है, इस तरह से आप डिसाइड कर सकते हो कि कौन सा सब्जेक्ट आपको अटेम्प्ट लेना चाहिए, ठीक है। पहले दोनों का सिलेबस देखिए तब डिसाइड करिए, ठीक है, कौन सा आपसे हो पाएगा और कौन से नहीं हो पाएगा, ठीक है। चलो ठीक है, चलिए ठीक है, ओके बच्चों, आगे बढ़ते हैं। तब नेक्स्ट जो होता है बच्चों, सीडार जो है फर्मेंटेड वाइन है जो कि एप्पल से बनाया जाता है, ठीक है। जैसे अभी भी आप लोग एप्पी फीज जो पीते हो तो उसमें भी देखते होगे ना, इस तरह से वो जो है अलग से फ्लेवर्ड रहते हैं। नेक्स्ट एवरेज समर टेम्परेचर यानी कि सक्रिय वृद्धि अवधि के दौरान जो औसत गर्मी का तापमान जो 21 से 24 डिग्री होना चाहिए। तो देखो 21 से 24 डिग्री जो औसत वृद्धि के लिए और अंकुरण के लिए और फ्रूट सेटिंग के लिए जो आपका 21 से 27 डिग्री सेंटीग्रेड का रेंज, तो कहीं ना कहीं एक बीस से 25 या 26 डिग्री का जो रेंज है ना, वो दोनों आप लोग अगर याद रखोगे तो वो आपका उपयुक्त होता है। Most critical period for water requirement जो होता है वो अप्रैल से अगस्त का जो माह होते हैं बच्चों, वो सबसे ज़्यादा क्रिटिकल पीरियड होता है किस चीज़ के लिए, तो वो सबसे ज़्यादा क्रिटिकल पीरियड होता है यहाँ पे जल मांग, पानी का आवश्यकता के लिए सबसे महत्वपूर्ण अवधि जो होता है वो अप्रैल से अगस्त का होता है, क्योंकि उसी समय जो है यहाँ पे वाटर स्ट्रेस वगैरह के कंडीशंस बन सकते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा बच्चों। देखो गुलशन राणा पूछ रहे सर आईसीआर में पक्का एबीसी से कर सकते हैं ना। देखो बच्चा, जो प्रीवियस ईयर की नोटिफिकेशंस रही है वहां पे जो है आपको वहां पे चूज करने के लिए दिया जाता था पीसीए, एबीसी, पीसीबी या पीसीएम, ठीक है। अब इस साल के लिए जब तक नोटिफिकेशन नहीं आएगा तब तक हम लोगों को वही प्रीवियस ईयर नोटिफिकेशन पे रिलाई करके जो अपनी तैयारी करनी होगी, ठीक है, आईसीआर के लिए। तो ये मान के आप लोग कर सकते हैं। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चलो उसके बाद pruning in apple is essential to maintain balance between vegetative growth and spur development. आपको अगर सर ये स्पर क्या होता है, तो यहाँ पे आप लोगों को जो है डायग्राम, यहाँ पे देखो स्पर टाइप मतलब इस तरह के जो किस्म होते हैं ना सेब के, उसको हम लोग कहते हैं स्पर। तो ये बनने के लिए जो फल बने, तो कुल मिला के ये समझिए आप कि फ्रूट डेवलपमेंट के ही बात हो रही है। किस चीज़ की बात हो रही है? फ्रूट डेवलपमेंट के लिए, यानी कि वनस्पति विकास और जो सेब की जो स्पर डेवलपमेंट होती है यानी कि रिप्रोडक्टिव ग्रोथ, इन सभी के लिए जो है आपको प्रूनिंग की आवश्यकता होती है। और प्रूनिंग क्या होता है बच्चा, लास्ट क्लास में ऑलरेडी आप लोगों को बता दिया था मैंने। प्रूनिंग का मतलब होता है कटाई छटाई बच्चों, ठीक है। तो सभी लोग जो है एक बार हम्म चलिए ठीक है, सेज भी क्लास आ गया, पता नहीं क्या पूछ रहे हो, चलो ठीक है आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है early varieties experience 40 to 60% of loss. देखो एक दो चीज आप जान लीजिए, जैसे हम लोग यहाँ पे धान और गेहूं की खेती करते हैं तो गेहूं में कहा जाता है ना कि उचित समय पर नहीं बुआई करोगे, लेट से बुआई करने पे टर्मिनल हीट स्ट्रेस आपको देखने को मिलेगा। तो इसका एक लाइव एग्जाम्पल आप अभी वर्तमान समय पे अपने खेतों पे भी देख सकते हो। जैसे जिस किसान ने अपनी बुआई जो है नवंबर में किया था उनके फसल अभी कटने को है, और जो उससे लेट बुआई किए थे बच्चा, अभी इतना हाई टेम्परेचर हो गया कि टर्मिनल हीट स्ट्रेस नाम का एक टर्म होता है, वो आपका गेहूं जो है सफर कर रहा है अगर आपने उसको देरी से बोया था तो, ठीक है। अभी खेतों में अगर आप देखोगे जिन्होंने समय से बोया उनका फसल कटने के कगार पे है, और जो लेट से बोया उनका फसल जो अब खेतों में जलना शुरू हो चुका है, ठीक है। तो टर्मिनल हीट स्ट्रेस उसी को कहते हैं। तो ये जो अर्ली वेराइटीज होती है इनको अगर हमने पहले लगा दिया तो इनके केस में जो है हमें 40 से 60% जो है लॉस होता है। किस में? उपज में। इनकी उपज में जो है आपको 40 से 60% लॉस जो है आपको एक्सपीरियंस करना पड़ता है, इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट जो है बच्चों आपको यहाँ पे ध्यान देना होगा, रूट स्टॉक की अगर हम बात करते हैं तो रूट स्टॉक में एप्पल के लिए, सीडलिंग के लिए क्रैब एप्पल है, ठीक है, क्रैब एप्पल। अब ये सब आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है उतना, ठीक है। आप सिंपल समझो सीडलिंग मतलब क्या होता है। जैसे आप नर्सरी में जाते हो तो किसी एक पेड़ पौधे खरीदा जाता है, जैसे कोई भी फल है, फल का हो चाहे फूल का, पुष्प का हो, तो इस तरह से हम लोग क्या करते हैं वहाँ से नर्सरी से जो है पौधों को लेकर आते हैं। तो उसके लिए जो है सीडलिंग के लिए कौन सी वेराइटी सबसे उपयुक्त है, क्रैब एप्पल, ठीक है। और ये मेलस बैकेटा इसका बोटेनिकल नेम है, ठीक है। और most commonly used root stock in India, यानी कि भारत में सबसे प्रचलित रूप पे जो है सीडलिंग के लिए जो रूट स्टॉक यूज होता है वो कौन सी है, तो क्रैब एप्पल है, जिसका नाम है मेलस बैकेटा, ठीक है। अब क्लोनल जो, अब देखो सबसे पहले तो आप समझिए क्लोन क्या होता है, क्योंकि क्लोन आपके जो है समझना जरूरी है बच्चों। क्लोन मतलब क्या होता है, ठीक है, क्या पूछ रहे हो बच्चा? सर मैथ से है, एजी पढ़ रहे हैं और आगे पता चला कि मैथ ही लेना पड़ेगा तो एग्रीकल्चर के लिए। देखो एग्रीकल्चर मैथ से हो तो आप एग्रीकल्चर पढ़ो ये हम नहीं कहते हैं, ठीक है, लेकिन एग्रीकल्चर भी आपके ऑप्शन में रहेगा और आप पे डिपेंड करता है कि आप कौन से सब्जेक्ट ऑफ चॉइस आपका क्या होना चाहिए। मैथ से हो तो मैथ दोगे अगर आपको इजी लग रहा है तो, या एजी से प्रिपरेशन करना चाहते हो एजी भी कर सकते हो, ठीक है, या आप पे डिपेंड करता है कि आप किस चीज़ से तैयारी करना चाहते हैं, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं बच्चों। तो नेक्स्ट जो आप सभी के सामने जो एम नाइन था बच्चों, dwarf suitable for high density planting, ये जो वेराइटी है ना बौनी किस्म है। कैसी किस्म है बच्चों? बौना किस्म है, और ये सबसे ज्यादा उच्च फसल उत्पादन, उच्च सघन रोपान के लिए जो है, उच्च घनत्व रोपान के लिए उपयुक्त होता है एम नाइनटीन। नेक्स्ट है एम, एम नाइन, उसके बाद M four, M seven, M X, M M एक सौ छः, ये सब क्या है हमारे सेमी ड्वार्फ, यानी कि जो है ये हमारे बौने से भी अर्ध बौना, ठीक। और इसके जो है ये भी उपयुक्त किसके लिए होते हैं? हाई डेंसिटी प्लांटिंग के लिए। अब एफिड्स नाम का एक रोग लगता है जिसे एफिड्स को हम लोग माहो कहते हैं बच्चों, ठीक है। तो माहो के प्रतिरोधी किस्म भी है ये सब। ये सब जो आप वेराइटी देख रहे हो M four, M seven, M M एक सौ छः, ये सब हमारे क्या है तो उच्च सघन फसल उत्पादन के लिए तो उपयुक्त है ही, लेकिन ये माहो प्रतिरोधी किस्म भी है, एफिड्स के प्रतिरोधी किस्म भी है, ठीक। तो इस चीज़ को आपको बेसिकली ध्यान देना होगा बच्चों, ठीक है। हम्म, हाँ बहुत सही, अमेलिया नाइट सही बता रहे हो बच्चा। देखो क्लोनिंग जो हम लोग बात कर रहे हैं ना, क्लोन मतलब होता है जैसे टिश्यू कल्चर वगैरह हम लोग करते हैं, ठीक है। तो जो सिंपल ऑर्गेनिज्म जो न्यू ऑर्गेनिज्म को प्रोड्यूस करता है, जो सेम टू सेम होता है हूबहू, उसी को हम लोग क्या कहते हैं। चलिए, एप्पल का botanical name Malus domestica, Pyrus malus भी इस तरह से जो है इन सब का पियर वगैरह का होता है, ठीक है बच्चों। चलो आगे बढ़ते हैं तब। नेक्स्ट जो बच्चों यहाँ पे एम एम एक सौ ग्यारह जो है ये हमारा क्या है, उली एफिड के लिए रेसिस्टेंट है और सूखा प्रतिरोधी किस्म भी है, ठीक है। तो वेराइटीज को उतना डिटेल में आपको ध्यान देने की जरूरत नहीं है बच्चों, ठीक। ये हमारा उली एफिड रेसिस्टेंस है, तो ये माहो प्रतिरोधी किस्म सब है। ये एम जहां लगा रहेगा ना, ये सब हमारे माहो प्रतिरोधी किस्म हो गए। देखो रूट स्टॉक स्टूलिंग जो होती है ये सबसे व्यापारिक विधि है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, रूट स्टॉक स्टूलिंग, ठीक। अब रूट स्टॉक स्टूलिंग कैसा होता है ये सब हम लोग जब जनरल मेथड ऑफ प्रोपेगेशन जब पढ़ाऊंगा, ग्राफ्टिंग, वेनियर ग्राफ्टिंग, ठीक है, उसके बाद जो stooling, hard wood cutting, soft wood cutting, तो उसमें आप लोगों को इसको जो है पूरी डायग्राम के सहित बताया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपको ध्यान देना है अगली वेराइटी जो है ये सब कुछ अर्ली अगेती किस्म है। ये सब क्या है बच्चों, अगेती किस्म है, ठीक है। अगेती किस्म है किसका, एप्पल का ये अगेती किस्म है, ट्रीमेंडस, आयरिस पीच, बेनोनी और अर्ली स्टैनबरी। नेक्स्ट आपको ध्यान देना है मिड, यानी कि मध्यम अवधि के, ठीक है, मध्यम। तो इसमें जो आपको क्या क्या हो जाएगा, red delicious, Richard, top red, lord Lamborghini, ठीक है, रेड चेफ, रेड और अमेरिकन मदर, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान देना होगा। नेक्स्ट है, ये सारी चीज़ें हो गई। उसके बाद बच्चों ये सब हमारे क्या है, लेट मतलब होता है बच्चों पछेती, पछेती किस्म है, ठीक है, पछेती किस्म को ध्यान दीजिएगा। उसके बाद ग्रीन इंग्लिश वेराइटी है। देखो ग्रीन इंग्लिश मतलब जैसे देखो आपने सेब दो तीन कलर का देखो, एक कश्मीरी सेब आता है जो इस तरह से चिपटा हुआ रहेगा और ग्रीन कलर का होता है, ठीक है। इन सब में जो आपका वेराइटीज क्या क्या हो जाएगा, ब्लैक बेंडेविस और पिपिन्स, ठीक है, ये दो वेराइटीज ध्यान देना है। नेक्स्ट है स्पुर टाइप वेराइटी जो होते हैं, इसमें क्रिम्सन, स्टार क्रिम्सन, व्हाइट स्पुर और रेड चीफ, ठीक है। अब स्पुर मतलब इस तरह से जो डेवलपमेंट होते हैं उस तरह के प्रकार को कहा जाता है, ठीक। नेक्स्ट है बच्चों ये स्कैब रेसिस्टेंट। अब कहोगे स्कैब क्या होता है सर, तो स्कैब जो है बच्चों ये हमारा एप्पल में लगने वाला एक गंभीर बीमारी होता है जिसे हम लोग एप्पल स्कैब कहते हैं, यानी कि वेंचुरिया इनिक्वेलिस के कारण से होता है, वेंचुरिया इनिक्वेलिस के कारण से होता है। किसके कारण से होता है बच्चों? वेंचुरिया इनिक्वेलिस के कारण से ये बीमारी। अब यही के प्रतिरोधी किस्म जो होते हैं वो प्रीमा, प्रिसिला, सरप्राइज, जोने, जोनाफ्री और फ्लोरिना, ये सब हमारे क्या है, तो ये इस पार्टिकुलर रोग के प्रतिरोधी किस्म है, ठीक है। तो इस चीज को ठीक है, चलो ठीक है, ओके। नेक्स्ट है यहाँ पे स्कैब रेसिस्टेंट वेराइटी में ये भी कुछ और वेराइटीज हैं, ठीक है। नेक्स्ट है लो चिलिंग वेराइटीज, यानी कि जो है लो निम्न तापमान पे जहाँ पे चिलिंग वगैरह जो है आपके ये उसके प्रतिरोधी हो, ठीक है, ये सब आपके उसके लिए वेराइटीज पार्टिकुलरली जाने जाते हैं। उसके बाद बच्चों ये सब कुछ वेराइटीज आपके हाइब्रिड्स हैं जिनके बारे में आपको जानना जरूरी है कि ये किसके क्रॉस से बनाए गए हैं, ठीक है। ये जो वेराइटीज है आपका अमृत और सुनहरी, ये सब ज़्यादातर मुख्य रूप से जम्मू कश्मीर में उगाए जाते हैं। और बाकी जो ये वैरायटी है लाल अम्बरी, अम्बरेड, एम्ब स्टार्किंग, एम्ब्रियोल, ठीक है, ये सब जो वेराइटीज है ये हमारे हिमाचल प्रदेश में उगाए जाते हैं। तो देखो हिमाचल प्रदेश को ही हम लोग बाउल ऑफ एप्पल भी कह रहे थे, ठीक है, सेब का कटोरा भी इसको कह रहे थे, ठीक, तो इस चीज़ को ध्यान देना है। नेक्स्ट जम्मू कश्मीर में ये दोनों उगाए जाते हैं, ठीक है, अमृत और सुनहरी जो है जम्मू कश्मीर में उगाए जाने वाले वेराइटीज है, तो इस चीज़ को आपको बेसिकली ध्यान देना होगा। नेक्स्ट उसके बाद बच्चों अगला जो वेराइटीज है आपके गोल्डन डिलीशियस, ये एग्जाम में कई बार पूछा गया वेराइटी है, ठीक है। गोल्डन डिलीशियस आपका जो है इसमें गुड सीड वायबिलिटी, मतलब इसमें जो है सी बीज की अच्छी उपलब्धता। जैसे देखो दो चीज़ें होती है, एक होता है हमारा सीड वायबिलिटी, एक टर्म होता है आपका सीड वायबिलिटी, और दूसरा टर्म होता है बच्चों सीड विगर, ठीक है। किसी को कोई आइडिया है दोनों टर्म के बारे में, सीड वायबिलिटी और सीड विगर के बारे में बताइए।
हाँ चलो ठीक है, क्या दिक्कत है? <clears throat> हाँ देखो एप्पल में भी हाइब्रिडाइजेशन की जाती है उसके अलग अलग संकरण से। जैसे आपको यहाँ पे अभी मैंने ऊपर बताया था लाल अम्बरी, ये वैरायटी किसकी है? रेड डिलीशियस और अम्बरी का क्रॉस है। फिर रेड डिलीशियस कॉमन वैरायटी, काफ़ी फेमस वैरायटी है, रेड डिलीशियस, गोल्डन डिलीशियस, ठीक है, ये सब हमारे कॉमन वेराइटीज है, ठीक है। अब देखो शशांक सर की क्लास आठ बजे के बाद हो नहीं सकता है। देखो ये सारी चीज़ें जो है आप लोगों को जैसे टाइम टेबल बनती है उसमें देखा जाएगा, ठीक। चलिए ठीक है, सारा वेराइटी याद करने की जरूरत नहीं है बच्चों, ठीक है, सारे वेराइटीज को नोट नहीं करना है, स्किप कर दीजिए, ठीक है। बस दो चार वेराइटी जो इंपॉर्टेंट बताता हूँ ना, उन्हीं को इंपॉर्टेंट आपको ध्यान देना है बच्चों, ठीक है। आपको दो ही तीन वेराइटीज को बेसिकली ध्यान देना है, जैसे रेड डिलीशियस बताया, गोल्डन डिलीशियस बताया, ठीक है, तो उन्हीं सब वेराइटीज को आपको ध्यान देना है, सारे वेराइटीज को ध्यान नहीं देना है। विभूति भूषण बता रहे हैं टी जेड वाइबिलिटी टेस्ट होता है, टेट्राजोलियम वाइबिलिटी। देखो ठीक है, आप सही बता रहे हो विभूति भूषण, ठीक है, जेनेटिक्स में पढ़ाऊंगा यहाँ पर भी। हम्म चलो चलो अब बात करते हैं सीड वाइबिलिटी मतलब होता है ability of the seed to germinate. क्या होता है? Ability of seed to germinate, ability to germinate यानी कि अंकुरण करने की जो क्षमता होती है उसी को हम लोग सीड वाइबिलिटी कहते हैं। अब जिसके पास अंकुरण की क्षमता रहेगी वो हमारा वाइबल सीड कहलाएगा, जिसके पास बच्चों अंकुरण की क्षमता नहीं रहेगी तो वो क्या कहलाएगा, हमारा सीड अनवाइबल, यानी कि अन, जो जर्मिनेट नहीं कर पाएगा वो हमारा वाइबल सीड नहीं होगा। सीड विगर का मतलब होता है रोबस्टनेस ऑफ अ प्लांट। क्या होता है? रोबस्टनेस ऑफ अ प्लांट। अब कहोगे सर रोबस्टनेस क्या होता है, तो देखो अगर किसी पौधे के अंदर विगर, उसकी क्षमता कितनी है, ये कब देखी जाएगी, जब उस बीज को हम लगा देंगे और वहां से जब पौधा आएगा तो वो पौधा कितना स्ट्रांग है और कितना वो विथ स्टैंड कर पा रहा है एबरेंट कंडीशंस को, यानी कि मौसम में जो बदलाव होती है उन सबको कैसे वो climatic condition, harsh climatic conditions पे वो कैसे कोप करके रह रहा है, तो उसके बेसिस पे जो है। गुड्डू कुमार क्या बोले भाई, क्या पूछ रहे हो आप गुड्डू कुमार? देखो टीचिंग एप्टीट्यूड, हाँ बीज का जीवित्व, इसको हम लोग वायबिलिटी को कहते हैं, ठीक है, ओके। चलो तो सीड विगर मतलब होता है रोबस्टनेस ऑफ अ प्लांट, यानी कि अगर हम लोगों का बीज जो है कितना पावरफुल है, कितना डोमिनेटिंग है, तो इस चीज को कब देखेंगे, जब इसको हम लोग खेतों में लगाएंगे तब, यानी कि robustness of the plant denotes the seed vigour और सीड वायबिलिटी। और सीड वायबिलिटी का ही टेस्ट जो एक बच्चा यहाँ बता रहा था कि सर हाँ हाँ, जो नेमराज सुंदा का बुक है ना बच्चे, उससे आप पढ़ सकते हो, ठीक है, वहाँ से आपके काफ़ी क्वेश्चंस जो है एग्जाम में आते हैं, ठीक। बुक बहुत अच्छा है एग्रीकल्चर वालों के लिए जो है एक, ठीक। अब सीड वायबिलिटी मत के लिए ही जो हम लोग टी जेड टेस्ट, जिसको हम लोग टेट्राजोलियम क्लोराइड टेस्ट कह रहे थे ना, इसमें क्या होता है two three five diphenyl triphenyl tetrazolium chloride जो होता है उसको यूज किया जाता है। और उसके बाद में क्या होता है, जो सीड हमारे वायबल रहेंगे ना वो क्या होते हैं, लाल रंग में परिणत हो जाते हैं, जो फॉर्मेजोन के फॉर्मेशन के कारण से। तो यहाँ पे जो हम लोग को डिटेल में उतना देखने की जरूरत नहीं है, चलो ठीक है, ओके, आगे बढ़ते हैं बच्चों। तब टीजे टेस्ट के बारे में बता दिया, चलिए आगे बढ़ते थे। ये वेराइटीज तो डेलिशियस ग्रुप ऑफ वेराइटीज जो होते हैं वो हमारे क्रॉस पॉलिनेटेड होते हैं। देखिए आप लोगों का जो क्वेश्चन आ रहा था कि सर ये सेल्फ पॉलिनेटेड होता है क्रॉस पॉलिनेटेड, तो मैक्सिमम जो होते हैं बच्चों वो क्रॉस पॉलिनेटेड होता है, कुछ कल्टीवर्स जो होते हैं वो सेल्फ पॉलिनेटेड होते हैं। रेड डिलीशियस होता है most popular variety in India, variety सबसे ज्यादा पॉपुलर कौन सी है, ये सब वेराइटीज नोट करना, ठीक है। अभी तक वेराइटीज अगर नहीं भी नोट करोगे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये सब वेराइटीज जो आप लोगों को बेसिकली नोट करना है। Red gold act as pollinizer for red delicious and Starking delicious. Golden delicious जो है कॉमर्शियल वेराइटी है, यानी कि व्यापारिक, ठीक है, व्यापारिक किस्म है ये। यूएसए और यूरोप के रीजन के लिए जो है ये हमारा गोल्डन डिलीशियस कहलाता है, ठीक है। Next is leading variety of Canada, तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको ध्यान देना। गोल्डन डिलीशियस को ध्यान दो, रेड गोल्ड को ध्यान दो, ठीक है। डिलीशियस ग्रुप कैसे होते हैं, क्रॉस पॉलिनेटेड होते हैं। सीड वाइबिलिटी के बारे में ध्यान दीजिए, सीड विगर के बारे में ध्यान दीजिए। अरे हो गया भाई, लड़ना नहीं है, ठीक है, बातें जो है आप लोगों को, चलो ठीक है, ओके, आ गया। नेक्स्ट, अब ये इंपॉर्टेंट है बच्चों, ठीक है, मुख्य प्रमुख रोग के बारे में। ये जो है आपका कितना इंपॉर्टेंट है ये आप देखोगे तो ये भी आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, ठीक है। एप्पल कैंकर आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है और पाउडरी मिल्ड्यू पूछा जा चुका है, ठीक है। तो आपको बेसिकली सबसे इंपॉर्टेंट अगर डिजीज कोई पूछा जाता है तो वो होता है एप्पल स्कैब बच्चों, जो वेंचुरिया इनिक्वालिस के कारण से होता है। इनके अलावा जो है एप्पल में दो और चीज़ें आपको नोट करना होगा बच्चों, फ्रूट क्रैकिंग इन एप्पल, यानी कि सेब में जो है फलों का फटना, फ्रूट क्रैकिंग इन एप्पल जो होता है किसके कारण से होता है बच्चों, बोरॉन की डेफिशिएंसी, ठीक। नेक्स्ट जो काफ़ी बच्चे पूछ रहे थे सर इसमें इडिबल पार्ट नहीं बता रहे हैं, ये सब पार्ट आप लोगों को पहले बता दिया गया है, ठीक है। इडिबल पार्ट ऑफ एप्पल जो होता है उसको क्या कहते हो, थैलामस कहते हो भैया, यानी कि ये खाद्य भाग को कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद तीसरा जो पार्ट है उसको हम लोग क्या कहते हैं, red colour is due to, एंथोसाइनिन यानी कि सेब का जो लाल रंग होता है बच्चों वो एंथोसाइनिन के कारण से होता है। इन सब तीनों पॉइंट को आपको बेसिकली बच्चों ध्यान देना होगा। नेक्स्ट है पाउडरी मिल्ड्यू जो रोग होता है वो फफूंद पोडस फ्लेरुलिकोर्टिका के कारण से होता है, ठीक है। नेक्स्ट है ग्लियोस्पोरियम रॉट। अब ग्लियोस्पोरियम नाम में ही है, इसके कारण से होता है ग्लियोस्पोरियम एल्बम या फिर इसके अलग अलग वेराइटीज दिए हुए हैं, अलग अलग स्पेसीज, ठीक है। तो आपको ग्लियोस्पोरियम रॉट, अब रॉट मतलब क्या होता है बच्चा, सड़न जैसे। उसके बाद एक और होता है बिटर क्रैक पीट, ठीक है। इसमें एप्पल कैंकर जो होता है नेक्टेरिया गैलिडगिनिया के कारण से होता है। कोलार रॉट हमारा फाइटोफ्थोरा के कारण से होता है। फाइटोफ्थोरा के कारण से आलू में भी आप लोगों को एक मैंने चीज बताया था बच्चों, हाँ आलू में मैंने बताया था आप लोगों को कि फाइटोफ्थोरा नामक कवक के कारण से एक रोग होता है बच्चों। तो आलू में फाइटोफ्थोरा के कारण से कौन सी रोग लगती है, इसको जो फटाफट बता दो, ठीक है। आलू में लगने वाला रोग फाइटोफ्थोरा के कारण से, फटाफट बता दीजिए सभी लोग आंसर्स। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर, तब किसी को कोई डाउट नहीं है तो आगे बढ़ते हैं बच्चों, ठीक है। तो सेब में जो रिलेटेड बच्चों, हाँ पछेती झुलसा, वेरी गुड मयंक बता रहे हैं। हाँ देखो अगर सारे नोट्स और एमसीक्यूज आप कर लिए हो तो आप लोगों को अलग से कुछ बुक्स वगैरह कंसल्ट करने की जरूरत नहीं है, मोर देन इनफ यहाँ पे हम लोग जो है क्लासेस और नोट्स जो है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आंवला, ठीक है। अब देखो आंवला जो है बच्चों, इसको हम लोग इंडियन गुजबेरी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो इसको एक और चीज आप याद करना, also called as Indian gooseberry. क्या कहते हो इसको? इंडियन गुजबेरी कहते हैं इसको, ठीक है। इसे इंडियन गुजबेरी भी कहा जाता है, इस चीज को आपको ध्यान देना होगा। नेक्स्ट है बोटेनिकल नेम इसका क्या होता है? इम्ब्लिका ऑफिसिनैलिस होते हैं। क्या होते हैं बच्चों? इम्ब्लिका ऑफिसिनैलिस। नेक्स्ट है इसका कुल, यानी कि किस फैमिली से बिलोंग करता है बच्चों, तो ये भी कई बार पूछा गया, यूफोरबियासी है या फिर फाइलेंथेसी। फाइलेंथेसी फैमिली को भी आपको बच्चों बेसिकली ध्यान देना होगा, ठीक है। इस चीज को आप ध्यान दीजिएगा। ये हमारा जो है फाइलेंथेसी या फिर यूफोरबिएसी कुल का पौधा है, ठीक है। किस कुल का है? यूफोरबिएसी। ये कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि हमारा जो आंवला है ये किस कुल का पौधा है, यानी कि यूफोरबिएसी कुल का पौधा है। इस चीज को आपको बेसिकली बच्चों ध्यान देना होगा, ठीक है।
सर मुझे डीडीयू का प्रीवियस ईयर, देखो बच्चों डीडीयू का प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो है अलग से अगर नहीं अवेलेबल है तो आप सिंपल क्या करो, जो BHU के जो प्रीवियस ईयर के 10 साल के जो क्वेश्चंस है उसको एक बार अच्छे से अगर आपने जो एमसीक्यू सेशंस जो लेते हैं उन सबको अगर अटेंड कर लोगे ना, सारे डीडीयू के क्वेश्चंस आप इजीली कर लोगे, ठीक है। वहाँ मेजर पार्ट जो आपका एग्रीकल्चर से ही पूछा जाता है, ठीक है, ठीक है। हाँ श्वेता मौर्य सही बता रहे हो बच्चा, इसको जो है इंडियन गुजबेरी भी कहा जाता है, ठीक है। अब इसका बोटेनिकल नेम क्या हो गया, इम्ब्लिका ऑफिसिनलिस, इस चीज को ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट है you four B S C या फिर फाइलेंथेसी। उत्पत्ति स्थान बच्चों, ठीक है, उत्पत्ति जो होता है बच्चों इसको हम लोग इंडो चाइना या फिर इंडियन सब कंटिनेंट करके भी आता है ऑप्शन, ठीक है, इंडियन सब कंटिनेंट भी इसका उत्पत्ति स्थान है। तो इसका आपको दोनों ही चीजें ध्यान देना होगा। इसका उत्पत्ति स्थान क्या हो जाएगा, इंडियन सब कंटिनेंट, और ओरिजिन इसका क्या हो जाएगा, Indo China. Next time of fruit bud differentiation, जिसको एफ ई डी कहते हो। फ्रूट बड डिफरेंशिएशन मतलब होता है जब फल का निकलना, ये कब होता है, तो मार्च अप्रैल के महीने में होती है। आंवला का फलों का कली विभेदन जो होता है वो समय कब होता है, तो मार्च और अप्रैल, अभी जो है वही समय चल रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है त्रिफला और च्यवनप्राश। देखो सभी लोग जानते होंगे कि आंवला जो है हमारा विटामिन सी का प्रचुर स्रोत तो है ही। हाँ सही बता रहे हो मयंक, ठीक है, आप लोग को इसके लिए परेशान नहीं लेना है, ठीक है, अभी पढ़ लीजिए, उसमें बहुत ही ज़्यादा टफ क्वेश्चंस नहीं आते डीडीयू में, ठीक है। तो इसलिए आप लोग अगर BHU का 10 साल का कर लोगे डीडीयू निकाल सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। Nikita Yadav sir AG subject याद करने का, देखो याद करने का सबसे सही तरीका आपको क्या है कि पहले चीज़ों को आप समझने की कोशिश करिए, एक कॉन्सेप्ट बनाइए, ठीक है, पहली बात तो ये। दूसरा जो है आप अपनी स्टडी टेबल के सामने जो है इसको बच्चों एक बार लिख के इसको पेस्ट कर दीजिए। जैसे हम लोग किस किस चीज़ में कंफ्यूजन होते हैं, ज़्यादातर बीज दर में कंफ्यूजन होता है, ज़्यादातर बोटेनिकल नेम, फैमिली, ओरिजिन, ठीक है, इडिबल पार्ट, इन सब में कंफ्यूजन होता है ना, वेराइटीज़ में। तो इस सब का आप क्या करो, एक लिस्ट बनाओ सारे फसलों का और आपको जो उसको स्टडी टेबल के सामने रख के उसको रेगुलर रिवीजन करो। रेगुलर रिवीजन ही हमारा क्या है, एकमात्र उपाय है जिससे आप जो है एजी में कंफ्यूजन नहीं होगी आपको, ठीक है। बाकी अगर आप ऐसे सोचोगे तो ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा, ठीक है। रेगुलर रिवीजन की बहुत ज़रूरी होती है, ठीक है। हाँ, त्रिफला और च्यवनप्राश जैसे आयुर्वेदिक दवा बनाने के लिए जो है ये उपयुक्त होता है आंवला, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान देना होगा। नेक्स्ट है बच्चों, self incompatibility is found in aonla variety, यानी कि आंवला के किस्मों में जो है स्व असंगति, यानी कि सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी मतलब मैंने आपको बताया था पिछले लेक्चर में भी, जो स्वयं रूप से जो फर्टिलाइजेशन में इनकम्पेबल रहे, ठीक है, एक इनकैपेबल रहे उसको कहते हैं, ठीक। नेक्स्ट होता है large size sound fruit are mostly utilise for preservation and candy. देखो अब कोई भी अगर हम लोग बात करते हैं कैंडी बनाने के लिए या भंडारण करने के लिए, सिंपल तुम लोग ये लॉजिक है, इसमें अलग से कुछ याद करने वाली पॉइंट ही नहीं है। आपको पता है कि जो भी भंडारण अगर हम लोग करते हैं किसी फल को तो बड़े आकार का ही करते हो, ठीक है। तो लार्ज साइज्ड और साउंड फ्रूट्स जो होते हैं वो are mostly utilise for preservation and candy making, यानी कि कैंडी बनाने के लिए उपयुक्त जो होते हैं वो कैसे वाले होते हैं, मुरब्बा वगैरह बनाने के लिए, तो इन सब के लिए जो है आपको बड़ा वाला जो होता है वो इस चीज़ को ध्यान देना होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्रोसिस यानी कि सड़न जो होता है ये एक साइकोलॉजिकल फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है, ठीक है। ये हमारा कैसा है तो दैहिक विकार है जो हमारा आंवला में सबसे ज़्यादा कॉमनली पाया जाता है, ठीक है। उसके बाद बच्चों यहाँ पे देखो ट्रेनिंग, अब देखो कटाई छटाई की जो हम लोग बात कर रहे थे तो यहाँ पे ट्रेनिंग जो होती है कौन सी मेथड से होती है, मॉडिफाइड लेटर सिस्टम से होती है, ठीक है। अब इसको ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पर अगर आप बात करोगे तो देखो सेंटर, सेंटर सिस्टम ये है, मॉडिफाइड सेंट्रल लैडर सिस्टम और सेंट्रल लैडर सिस्टम में इस तरह से देखिए तो ये जो कटाई छटाई जो होती है ना तीन तरह के अलग अलग शेप में, जैसे देखो ये जो ओपन भास है, यहाँ पर अगर आप बात करोगे तो ये ओपन है पूरी तरह से, यहाँ पर क्या है ये मॉडिफाइड सेंट्रल इस तरह से है, थोड़ा सा इस तरह से, लेकिन ये सेंट्रल में क्या है पूरी पूरी लंबे तरीके से जो है यहाँ पे किया गया है। तो जो कटाई छटाई होती है ना इसके ये तीन अलग अलग विधि है बच्चों, ठीक है। और तीनों में आप पौधे को किस शेप में किस साइज में आप कटाई छटाई करते हो उसके हिसाब से आप देख सकते हो यहाँ पे सेंट्रल लैडर सिस्टम है, ये मॉडिफाइड लैडर सिस्टम और ओपन वेस या फिर सेंटर, ठीक है। तो इस तरह से आपको समझ में आ गया कि तीनों अलग अलग प्रकार के होते हैं बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पर जो ठीक है, चलिए आगे नेक्स्ट है irrigation should be avoided during flowering. अब भैया ये तो कई बार क्या रिपीट करना, ये तो आपको पता ही है कि अगर किसी भी फसल की बात करते हैं तो वहां पर पुष्पन के समय सिंचाई नहीं दी जाती है क्योंकि उसके पुष्प झड़ जाते हैं। यानी किस महीने में हमें सिंचाई नहीं देनी है, मार्च अप्रैल का महीने में जो हम लोगों को सिंचाई नहीं देनी है। नेक्स्ट है pruning is done during the month of March April up to the height of 0.575 से 1 मीटर तक की हाइट पे जो इसको हम लोग प्रूनिंग करते हैं, वही कटाई छटाई इसमें भी की जाती है। नेक्स्ट है बच्चों aonla is a deciduous tree when deep rooted and sparse foliage, ठीक है। इसमें देखोगे अगर आप आंवला का तो यहाँ पे आप देख सकते हो किस तरह से इसके पेड़ होते हैं, ठीक है। आंवला के पेड़ में देखोगे तो फोलिएज जो आपको एक जगह पे इस तरह से ग्रुप में नहीं रहते हैं, ठीक। और यहाँ पे जो आपको फल भी इस तरह से आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो आंवला में एक दो चीज़ जो है अलग से आपको ध्यान देने की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक। उसके बाद जो है बच्चों इसमें तीन साल बाद, पौधे लगाने के तीन साल बाद जो है इसमें फल आने लगते हैं। तो कई बार क्या होता है, कुछ कुछ आपके एग्जाम में देखोगे तो कितना महीने बाद जो है फल आ जाता है करके क्वेश्चन पूछ देता है। उसके केस में आपको ध्यान देना होगा कि आंवला में जो है तीन साल के बाद ही इसमें जो है फल आना शुरू होता है, यानी कि bearing starts after three year of planting, third year के बाद। India rank first in the world in area and production, यानी कि आंवला का उत्पादन और क्षेत्रफल के आधार पर अगर हम बात करेंगे तो आंवला उत्पादन और क्षेत्रफल के आधार पे बच्चों ये जो है हमारा सबसे पहला स्थान पे हमारा जो है कौन सा कंट्री आता है, तो देखो आंवला को खाने का अलग अलग तरीका है, जैसे इसको आप कच्चा भी खा सकते हो, ठीक है। इसको जो है कैंडी वगैरह बना के, मुरब्बा बना के भी खाया जाता है, इसका अचार भी बनाया जाता है, ठीक है। तो इसको जो है आप लोग दोनों ही तरीके से आप इसको खा सकते हो, ठीक है। हम्म हाँ ये इसमें देखो पैच बडिंग भी होता है और बड और सॉफ्ट वुड ग्राफ्टिंग भी होता है, ठीक है। अभी आप लोग को वो भी डायग्राम दिखाऊंगा, ठीक है, कैसे आपको पहचानना है ग्राफ्टिंग और उसमें, ठीक। तो India rank first in area and उत्पादन, यानी कि क्षेत्रफल और उत्पादन दोनों में बच्चों, किसमें, क्षेत्रफल और उत्पादन, क्षेत्रफल और उत्पादन दोनों में जो है भारत हमारा क्या है, तो पहला स्थान पर होता है, ठीक है। इस चीज को आपको बेसिकली ध्यान देना है बच्चों। नेक्स्ट आपको ध्यान देना, विटामिन सी का कंजम जो कंटेंट है वो 600 मिलीग्राम पर 100 ग्राम ऑफ एडिबल पोर्शन। देखो इसको सबसे पहले तो ये ध्यान देना आप बच्चों कि बारबाडस चेरी में सबसे ज़्यादा विटामिन सी होता है, ठीक है। बारबाडस चेरी के बाद बच्चों आपको ध्यान देना है आंवला के बारे में, फिर ध्यान देना है सिट्रस यानी कि नींबू वर्गीय फलों के बारे में, फिर आपको ध्यान देना है बच्चों नेक्स्ट ग्रीन चिली यानी कि हरा मिर्च के बारे में, ठीक है। तो इनमें जो विटामिन सी जो होती है ना बच्चों, ये इस तरह से डिक्रीजिंग कंटेंट में होता है। तो आपके ऑप्शंस जो रहेंगे उसी के हिसाब से आपको जो है, हाँ आंवला का अचार खाएं बस, ठीक है बच्चों। लेकिन इसका जो है बहुत सारे इसमें आपको बनता है, आंवला का अचार ही नहीं, इसके जो और भी चीज़ें जो आप इसमें पकवान बना सकते हो, ठीक है। हम्म, मस्त लगता है, ठीक है। हाँ टेनिन उसमें प्रेजेंट होते हैं, सही बात है। नेक्स्ट आपको ध्यान देना है आंवला की जो मोस्ट कॉमनली प्रोपैगेशन मेथड होता है वो बच्चा पैच बडिंग या फिर जो मॉडिफाइड रिंग बडिंग की जो हम लोग बात कर रहे थे, ठीक है। अभी जो आप लोग बात कर रहे थे पैच बडिंग, ग्राफ्टिंग, ये सब हमारे क्या है मेथड्स है। और किस महीने में किया जाता है तो मई से लेकर सितंबर का जो माह होता है वो सबसे उपयुक्त होती है कलिकाकरण यानी कि बडिंग करने के लिए। यानी कि पैच बडिंग, जैसे टी बडिंग आपको बताया था कल इस तरह से, और पैच बडिंग इस तरह से आप पैचेस बना के इसमें बडिंग की प्रक्रिया की जाती है, ठीक है। अब बडिंग कैसे होता है इसका अभी आपको डायग्राम भी बताऊंगा, ठीक है, कि ग्राफ्टिंग और बडिंग कैसे अंतर होते हैं और क्या अंतर होता है, ठीक। उसके बाद बच्चों नेक्स्ट आपको हेवी फ्रॉस्ट ड्यूरिंग विंटर, यानी कि ठंडी के समय पर जो अगर कुहासे आ जाते हैं तो ये उसके उपयुक्त नहीं माना जाता उसके उगाने के लिए, यानी कि शीतकाल में भारी पाला इसकी खेती के लिए उपयुक्त नहीं होता है, ठीक है। शीतकाल मतलब विंटर सीजन में अगर फ्रॉस्ट आ गया, कुहासे अगर आ गए तो इसके उत्पादन जो है हमें घट जाते हैं, ठीक है। तो इसके उत्पादन के लिए उपयुक्त नहीं माना जाता है बच्चों, ठीक है। हम्म, हाँ, अगर चेरी नहीं रहेंगे तब आंवला लगाएंगे, ठीक है। अभी नहीं बनी है बच्चों, ठीक है, प्लेलिस्ट जल्दी बन जाएगा, ठीक। तब तक आप लोग जो है एग्रीकल्चर में तो बच्चों आप लोगों को अलग से प्लेलिस्ट नहीं, आपको सारे सिलेबस ही कवर करने की ज़रूरत है एग्रीकल्चर में, क्योंकि आप सिर्फ CUET के अलावा जो आपके लिए ज़्यादा नंबर ऑफ सीट्स आपके आईसीआर में है, ज़्यादा नंबर ऑफ सीट्स आपके लिए जो है बिहार कंबाइन या यूपी कैडेट स्टेट एग्जाम्स में भी है, तो इसलिए आप लोगों को एग्रीकल्चर के लिए अलग से प्लेलिस्ट की ज़रूरत नहीं है। जो चीज़ें आपको पढ़ाया गया है ना उस सबको आपको जो है कवर करने हैं, ठीक है। अलग से एग्रीकल्चर की प्लेलिस्ट वो आपके लिए हेल्पफुल होगा, ठीक। नेक्स्ट है बच्चों बात करते हैं aonla being deep rooted deciduous trees with sparse foliage is an ideal plant, ठीक है। इसके लिए तो टू टू थ्री टायर सिस्टम के लिए। अब कहोगे सर ये two to three tier system क्या होता है पहले तो इसको समझिए पहले। एक जैसे वर्टिकल क्रॉपिंग होता है, क्या होता है बच्चों, मल्टीपल क्रॉपिंग, मल्टी लेयर क्रॉपिंग, ठीक है। अब मल्टी लेयर क्रॉपिंग में क्या होता है, तो इसमें क्या किया जाता है, जैसे एक उच्च उपज हाइट वाली क्रॉप लगा दिए, ठीक, फिर बीच में क्या करेंगे हम लोग, दूसरा एक कम हाइट वाला लगा दिया, और तीसरा हम लोग इस तरह से कोई एक ऐसा सब्जी लगा दिए, मान लो नॉर्मल क्रॉप। तो इस तरह से हाइट के हिसाब से जो है, और ऐसे क्रॉप होना चाहिए जिसमें सोलर रेडिएशन की इंटरसेप्शन भी इजीली हो सके, सनलाइट भी जो है आराम से आ सके। तो इसलिए हम लोग को अब देखो, अगर हम लोग बात करें किसी बरगद के पेड़ के नीचे बैठना और किसी आंवले के पेड़ के नीचे बैठने में, अगर आप देखोगे तो आंवला के पेड़ के नीचे जो आपको धूप की रेडिएशन काफ़ी आती है, और बरगद वगैरह का पेड़ क्या होता है, डेंस होता है, उसका फोलिएज, उसके जो पत्ते होते हैं वो काफ़ी डेंस होते हैं, घने होते हैं, जिसके कारण से सूर्य की प्रकाश जो होती है नीचे नहीं पास कर पाती है। लेकिन आंवला में क्या होता है, इसके फोलिएज स्पार्स होते हैं, यानी कि खुले खुले रहते हैं। खुले खुले रहने के कारण से क्या होता है, अगर आप आंवला पेड़ के नीचे कोई और भी सब्जी अगर लगा दे रहे हो, ठीक है, तो वो सब्जी इजीली ग्रो कर पाएगी। वो सब्जी इजीली इसलिए इसलिए ग्रो कर पाएगी क्योंकि वो जो सोलर रेडिएशन की इंटरसेप्शन होती है वो वहाँ पे कम हो रही है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान देना होगा, ठीक है। तो इसी चीज़ को हम लोग कहते हैं मल्टी लेयर क्रॉपिंग। तो two to three tier system जो आप देख रहे हो आंवला की खेती में क्यों हो सकता है, तो आंवला की खेती में यही रीजन है क्योंकि आंवला का जो पत्ते होते हैं वो ज़्यादा घना नहीं होता है, जिसके कारण से वो जो है इसको सनलाइट को नहीं रोक पाएगा, ठीक है। हम्म ठीक है, आप वहाँ से मिलीग्राम से निकाल सकते हो बच्चा, ठीक है। आप लोगों को जो यहाँ पे मैंने बताया है आंवला में परसेंटेज 600 मिलीग्राम पर 100 ग्राम, तो इसमें से आप जो है परसेंटेज आप अपना इसको कन्वर्ट करके निकाल सकते हैं, ठीक। अब देखिए यहाँ पे दो चीजें, जैसे एक होता है बडिंग और एक होता है बच्चों आपका यहाँ पे ग्राफ्टिंग। तो बडिंग और ग्राफ्टिंग में क्या अंतर होता है पहले ध्यान से समझना, ठीक। जैसे ग्राफ्टिंग में ना बच्चों एक स्टॉक होता है, क्या होता है बच्चों, एक स्टॉक होता है और दूसरा सियोन होता है। क्या होता है, सियोन होता है, ठीक। अब यहाँ पे देख लीजिए, जैसे ये हमारा एक पौधा है, ये हमारा एक प्लांट है, ठीक। अब इसके पार्ट क्या किया गया, ये वाले पार्ट को ऐसे काटा गया है और ये दूसरा पार्ट कहीं और से लेकर आ गया है और इसको क्या किया गया है, इस तरह से यहाँ पे इंसर्ट किया गया है बच्चों, ठीक है। इसको इसमें जो है इंसर्ट कर दिया गया है और फिर यहाँ पे क्या किया जाए, मिट्टी लपेट दिया जाएगा और यहाँ पे जो है अंकुरित होगा नया पौधा। तो इस तरह से दो अलग अलग प्लांट का देखो, एक प्लांट ये था, प्लांट ये था, स्टॉक सियोन, और इस तरह से दोनों को इस तरह से सेट अगर कर दोगे, मान लो मान लो इस तरह से आपने सेट कर दिया, ठीक है, तो इस तरह से अगर सेट कर रहे हो तो इसी को क्या कहेंगे, ग्राफ्टिंग। इस तरह से स्टॉक गैप बनाए, इसमें इसको घुसेड़ दिया और इस तरह से जब आप अगर करोगे तो इसको ग्राफ्टिंग विधि कहते हो। अब बडिंग में क्या होता है बच्चों, एक ये कलिका को लिया जाता है, इसमें एक टीयर कट लगाया जाता है और इसको यहाँ पे इंसर्ट करके यहाँ पे इस तरह से रैपिंग कर दी जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अब ग्राफ्टिंग देखो, एक और चीज जान लो बच्चों, ठीक है, लीगल की क्लास जो है टाइम टेबल देख लीजिएगा बच्चों, ठीक। उसके बाद यहाँ पे स्टॉक और सियोन, देखो कई बार आपने देखा होगा कि कुछ जंगली पौधे ऐसे रहते हैं जो कम पानी में भी अच्छा ग्रो कर लेते हैं, वाटर रिक्वायरमेंट उनकी कम हो जाती है, ठीक है, रोग प्रतिरोधी होते हैं, लेकिन उनका फल का क्वालिटी जो होता है वो खराब होता है। लेकिन हमारा जो देसी किस्म होता है, जो हम लोग खेती बाड़ी करते हैं, उसका फल का किस्म अच्छा होता है, लेकिन उसका जड़ अच्छा नहीं होता है, उसमें रोग ज़्यादा प्रतिरोधी रोग वगैरह ज़्यादा लगते हैं। तो हम लोग इन दोनों को अगर क्रॉस करा दोगे बच्चों, उसके बाद जो आने वाला वेराइटी होगा उसके अंदर रोग प्रतिरोधात्मक क्षमता भी होगा। तो इस तरह से जो करते हैं ना, यही सब हमारे एडवांटेजेस होते हैं ग्राफ्टिंग वगैरह के, ठीक। तो इस तरह से आपको ध्यान देना होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपको मेजर डिजीज, यानी कि इसके प्रमुख रोग। तो crop is suspected to disease like ring rust, fruit rot और लीफ रॉट, ये सब कुछ बीमारी है जो हमारे इस फसल में ज्यादातर देखने को मिलता है। नेक्स्ट है इंसेक्ट पेस्ट बच्चों, ठीक है। इंसेक्ट पेस्ट में आपको ध्यान देना होगा कि कौन कौन से कीट जो है इसके फसल में ज्यादातर लगते हैं, जैसे leaf rolling caterpillar, shoot gall maker, mealy bug, pomegranate fly, ये सब हमारे क्या है मेजर कॉन्स्ट्रेंट्स है, यानी कि मुख्य रूप से जो है ये सब हमारे उत्पादन के लिए मुख्य विलेन है। जैसे कोई कीट लग जाता है हमारे पौधे में ना, तो क्या होगा, उत्पादन बढ़ाने के लिए, उत्पादकता के लिए क्या होता है, वो विलेन का काम करता है। इसी तरह से ये सब हमारे क्या है, विलेन है, ठीक, उत्पादन में। It is important ingredient for Ayurvedic medicine triphala. तो वही तो बताया था मैंने कि त्रिफला, च्यवनप्राश जैसे आयुर्वेदिक दवा जो मेडिसिन होते हैं उसके लिए भी ये हमारा महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट आपको बच्चों ध्यान देना होगा उनकी वेराइटीज के बारे में। बनारसी वेराइटी क्या है, तो अर्ली मैच्योरिटी और बेस्ट कल्टीवर फॉर मुरब्बा, यानी कि अगर आपको क्वेश्चन पूछ दे कि मुरब्बा बनाने के लिए सबसे उपयुक्त कौन सी वेराइटी होती है, तो आप क्या बताओगे? जो आपका किस्म है ये बनारसी मुरब्बा बनाने के सबसे अच्छा माना जाता है। नेक्स्ट है हाथी झूल, इसमें फ्रूट नेक्रोसिस, फल सड़न का जो है समस्या अधिक देखने को मिलता है। नेक्स्ट है Chakiya, alternate bearer free from necrosis. Next बच्चों कंचन, जिसे एन ए फोर भी कहते हो, ये क्या है, सीडलिंग सिलेक्शन फ्रॉम चकिया। उसके बाद N A six, seedling selection from Chakiya ideal for candy, यानी कि जो कैंडी बनाने के लिए सबसे उपयुक्त वेराइटी एन ए सिक्स, मुरब्बा बनाने के लिए बनारसी, ठीक है। उसके बाद नीलम वेराइटी जो है वो हमारा बनारसी से ही तैयारी किया गया है। नेक्स्ट है ये हमारा जो अमृत वेराइटी है एन ए सेवन, ये भी हमारा जो है प्रोडक्ट्स बनाने के लिए, यानी कि पर संस्करण के लिए ये सब वेराइटी क्या है बच्चों उपयुक्त होते हैं। जैसे कैंडी बनाना हुआ, मुरब्बा बनाना हुआ, या अन्य जो अचार वगैरह बनाने, ये सब पोस्ट हार्वेस्टिंग प्रोडक्ट्स के लिए ये सब उपयुक्त होते हैं बच्चों। नेक्स्ट आपको ध्यान देना होगा ये जो क्लोनल सिलेक्शन, क्लोनल सिलेक्शन अभी आपको बताया था मैंने, जो हूबहू पौधे से लिया जाता है, जो हूबहू सेम दिखता है उसको क्लोन कहते हैं। तो ये गोमा ऐश्वर्या का है, ठीक है। नेक्स्ट आपको ध्यान देना होगा भवानी सागर जो है ये हमारा किसका है, तो थिम्बन से बनाया गया है। तो ये सब जो है इतना आपको इंपॉर्टेंट नहीं है। बलवंत जो है ये बनारसी का सिलेक्शन है, ठीक है। कृष्णा भी है, किससे बना गया है, बनारसी से। तो मेजर जो इंपॉर्टेंट वेराइटीज आपको यहाँ ध्यान देना होगा बच्चों, वो सब कुछ वेराइटीज आपको सिर्फ बनारसी चकिया, ठीक है, एन ए सिक्स, नीलम, बस यही वेराइटीज आपको जो है बेसिकली ध्यान देने हैं, ठीक है। इनके अलावा जो आपको वेराइटी से रिलेटेड क्वेश्चंस नहीं आएंगे, ठीक है बच्चों। तो आज की क्लास में हमने आप लोगों को दो महत्वपूर्ण फसल सेब और आंवला के बारे में बताया बच्चों, ठीक है। सेब और आंवला से रिलेटेड सारी चीज़ें आप लोगों को डिस्कस करा दिया गया है, ठीक है। अब इसको आपको करना क्या है बच्चों, एक बार इसको रिवाइज कर लीजिएगा। रिंग रस्ट क्या होता है सर, ठीक है, बता देते हैं बच्चों। देखो रिंग रस्ट जो होता है, ध्यान दीजिएगा, रिंग रस्ट मान लीजिए, रस्ट मतलब क्या होता है पहले ये समझो। जैसे रस्ट रोग हमारा पक्सीनिया व्हीट में पढ़ते हो, यानी कि सिंदूर, इसमें क्या होता है ब्राउन टाइप के जो स्पोर्ट्स, जैसे पाउडर, जैसे ब्राउन कलर के पाउडर, जैसे जब जंग लग जाता है ना हमारे लोहे, लोहा वगैरह में, तो उस जैसे पाउडर रहता है ना, उसी तरह का रिंग जो है, रिंग जैसे इस तरह से आपको यहाँ पे इस तरह से आपको उसी कलर का आपको फॉर्मेशन होगा, इसको हम लोग रिंग स्पॉट कहते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपको ध्यान देना होगा। हाँ सर, स्टॉक और सियोन मीन्स, हाँ एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स भी पढ़ना है हर्षदीप चौधरी, आपको पढ़ाया जाएगा, ठीक है, एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स, क्योंकि ये ट्वेल्थ का पार्ट भी है। चलिए ठीक है, स्टॉक और सियोन मीन्स बता दे रहे हैं। देखो स्टॉक और सियोन मतलब जैसे दो पार्ट लेते हो ना इस तरह से, और दूसरा पार्ट इस तरह से ले रहे हो जिसको इंसर्ट कर रहे हो, तो इसको हम स्टॉक और स्टॉक जो मेन मूल पार्ट रहता है और उसमें हम लोग सियोन को इंसर्ट करते हैं, ठीक है। तो इसी को हम लोग स्टॉक और सियोन कहते हैं, दो पार्ट जिनको आपस में जोड़कर जो है हम लोग ग्राफ्टिंग के समय जो है नया पौधा तैयार करते हैं, ठीक है। चलिए तो आज के लिए इतना ही बता बात करते हैं फिर, ठीक है। हम लोग अगली क्लास में मिलेंगे। हाँ स्टॉक और सियोन बता दिया बच्चा, ठीक है अंकित। चलो फिर हम लोग मिलते हैं बच्चों अगली क्लास में। उस क्लास में लोग फिर डिस्कस करने वाला हूं मैं, लास्ट लेक्चर लूंगा आप, जिसमें हम लोग डिस्कस करेंगे कुछ माइनर फ्रूट्स के बारे में, जैसे डेट पाम, खजूर, आलमंड, ठीक है। तो ये सब जो फ्रूट्स हैं जिनके बारे में एक आध क्वेश्चन बस पूछा जा सकता है, या सपोटा, चीकू, जिनका एक दो वेराइटीज पूछे गए हैं, तो इन सबको समग्र में लेकर जो है हम लोग केवल सब माइनर फ्रूट्स को जो हम लोग कल कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। फ्रूट्स वाला जो पोमोलॉजी का लेक्चर है बच्चों, वो कल जो आप लोगों का कंप्लीट हो जाएगा। फिर हम लोग जो है एग्रीकल HORTICULTURE में वेजिटेबल साइंस में इंटर करेंगे। तब तक सभी लोग क्या करना है कि सारे जो फ्रूट्स अभी तक पढ़ाया गया है सभी को आपको जो है रिवाइज कर लेना है, ठीक है। और घबराना नहीं है बच्चों, BHU का पैटर्न वगैरह जो है उसमें ज़्यादा बदलाव नहीं आएगा, ठीक है। थोड़ी बहुत चेंजेस आएंगे, लेकिन आप जो डोमेन पढ़ रहे हो उसमें कुछ बदलाव नहीं आएगा, तो इसलिए घबराना नहीं है। चाहे CUET का फॉर्म लेट आए या आज आए या कल आए, तो इस समय घबराने की ज़रूरत नहीं है बच्चों, ठीक है। आराम से आप लोग पढ़ते रहिए, खूब आगे बढ़ते रहिए, ठीक है। फिर मिलते हैं बच्चों अगली क्लास में, जिसमें हम लोग माइनर फ्रूट्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए सभी को take care, good night, bye bye.